हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आज अपने स्टार्ट करने वाले हैं qualities ऑफ auditor टॉपिक से एंड then अपने कुछ मिसलेनियस टॉपिक्स जो बचे हुए हैं चैप्टर वन का, वो भी अपने आज कवर करेंगे। तो qualities ऑफ auditor से अपने क्या समझते हैं कि अ, जिसको audit auditor होना चाहिए उसको ये सब चीज़ें audit का नॉलेज तो होना चाहिए, अकाउंटिंग का नॉलेज होना चाहिए, तभी वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट का audit अच्छे से कर पाएगा। साथ साथ ही auditor को अपनी जो मार्केट में क्या चल रहा है, कोई नया लॉ आया है कि नहीं, उसकी भी अंडरस्टैंडिंग होना होनी चाहिए, तभी तो वो ये डिटरमाइन कर पाएगा कि वो नए लॉ का जो आया हुआ है उसका हमारी जिस कंपनी का audit कर रहा है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, कुछ रिस्क होगा उसकी वजह से कि नहीं। तो अदर देन टेक्निकल मैटर्स, ये सब तो टेक्निकल अपना मैटर हो गया, अकाउंटिंग, auditing, audit principles, जो जो चीज़ कंपनीज़ का होना चाहिए, जिस कंपनी का audit करना चाहिए उसकी अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। ऑलवेज एक अपना टर्म है प्रोफेशनल स्केप्टिज्म, उसका वो होना चाहिए कि हमेशा वो अलर्ट हो, कुछ भी चीज़ें ऐसा आपको auditor को दिखा कि ये चीज़ें सही नहीं हो हो रही हैं, या फिर हमेशा अलर्ट होना चाहिए कि हो सकता है कुछ चीज़ें गलत हो जाए, ऐसा नहीं कि कुछ चीज़ों को लाइटली ले लिया, इग्नोर किया। तो वो ये सब चीज़ें तो हो गई टेक्निकल जो इम्पोर्टेंट है एक अच्छे auditor के लिए। कमिंग टू नॉन टेक्निकल जो क्वालिटी जो auditor को होनी चाहिए वो एक होनी चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है अ, कि टेम्पर अच्छा होना चाहिए, अगर ज़्यादा गुस्सा होगा तो वो भी सही नहीं, क्लाइंट से अच्छे से डील करना है। And a very important point कि जब अपने audit करने जाते हैं, इट्स इट्स पॉसिबल कि कोई अपने डॉक्यूमेंट्स, बुक्स ऑफ अकाउंट्स और जो वर्क पेपर जो पीबीसीज होते हैं वो नहीं देना चाहता है। बहुत बार ऐसा होता है, इट्स पॉसिबल कि उनको लगता है कि हम देंगे auditor को ये डॉक्यूमेंट्स तो हम हमारे डॉक्यूमेंट्स में कुछ गलती निकालेंगे, फाइंडिंग्स हमारे ऊपर होगा। तो बहुत बार ऐसा होता है कि जो अ, जो क्लाइंट होते हैं वो नहीं दे देना चाहता है डॉक्यूमेंट्स। इन दैट केस उस auditor को बहुत टेम्पर डाउन करके, ज़्यादा गुस्से नहीं होना, पोलाइटली बात करना, ये भी एक डॉक्यूमेंट्स निकलवाना, क्लाइंट से डील करना, ये भी एक बहुत qualities की अ, का काम होता है। अगर ये सब नहीं रहेगा auditor में तो वो अच्छे से डील नहीं कर पाएगा क्लाइंट से, एंड then smooth audit जो होता है वो कंप्लीट नहीं होगा, स्मूथली नहीं कंप्लीट हो पाएगा। तो अदर देन अपने क्या क्या सीखे टेक्निकल में तो होनी चाहिए audit की अंडरस्टैंडिंग, अकाउंटिंग की अंडरस्टैंडिंग, जो अ, कोई लॉ एंड रेगुलेशंस है गवर्नमेंट का या कुछ जो हमारे अ, जो कंपनी जिसका हम audit कर रहे हैं उसका अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, प्रोफेशनल स्केप्टिज्म होना चाहिए, जजमेंट लेना चाहिए, हमेशा अलर्ट रहना चाहिए, इंडिपेंडेंट जो इंडिपेंडेंस अपने पढ़े थे कि auditor को क्या क्या होना चाहिए, तो इंडिपेंडेंस इन वाला जो पॉइंट था ये तो वो इंडिपेंडेंट भी होना चाहिए, एथिक एथिक्स को उसको ध्यान रखना चाहिए। तो ये सब चीज़ें तो हो गई। Other than that personal qualities भी होना चाहिए, गुड टेम्पर, ये सब चीज़ें डील कैसे करना है, किसी से किसी से फ्रेंडली होके कैसे डॉक्यूमेंट्स निकलवाना है, तो ये सब चीज़ें कवर अपने qualities ऑफ auditor में होना चाहिए। अच्छे Auditor होने के, बनने के लिए ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है। अपने ये डिस्कस किए कि इंडिपेंडेंस होना चाहिए, इंटीग्रिटी होना चाहिए, क्रिटिकली रिव्यू फाइनेंशियल स्टेटमेंट तभी कर पाएगा जब उसको अदर चीज़ों की जैसे accounting, auditing, other technical matters की अंडरस्टैंडिंग रहेगी। तो ये सब अपने डिस्कस कर ही लिए थे। Coming to next point, that is अपने स्टैंडर्ड्स। बहुत बार मैंने बोला होगा बीच में कि स्टैंडर्ड्स ऑन auditing बाद में पढ़ेंगे, तो इसमें क्या है, यहाँ पे क्विकली अपने कवर कर लेते हैं कि होता क्या है कि जो इंस्टीट्यूट अपना अपना जो इंस्टीट्यूट है आईसीएआई, उन्होंने ये कुछ स्टैंडर्ड्स किए हैं जो कि हमने हम यूज़ करते हैं Audit करते टाइम, यूनिफॉर्मिटी रहती है उससे। तो वही स्टैंडर्ड्स के लिए क्विकली अपनी जस्ट चेक करेंगे कि क्या-क्या होता है, एंड then detail में तो अपने आगे वाले आने वाले क्लासेस में कवर करेंगे उसको। तो एक तो हो गया स्टैंडर्ड्स ऑन auditing जिसको अपने एसेज बोलते हैं। तो ये अकॉर्डिंगली ये जो अपने uh, जो Audit था अपने ना लास्ट क्लास में कवर करे थे कि different types of assurance engagement में क्या-क्या आता है। अश्योरेंस एंगेजमेंट में अपने पढ़े थे कि ब्रॉडर होता है Audit जो होता है वो नैरो होता है उसका एरिया। फिर रिव्यू एंगेजमेंट पढ़े थे जिसका अगेन अपने देखे थे कि उसका अश्योरेंस जो होता है वो कम होता है कम कंपैरिजन टू ये Audit के कंपैरिजन में। एंड then एक पॉइंट है रिलेटेड सर्विसेज, उसमें जो क्या होता है जो Auditor और I would say practitioner जो होता है वो agreed upon procedures, agreed upon procedure का चलो समझते हैं क्या होता है। तो अग्रीड अपॉन प्रोसीजर में क्या होता है कि फुल जो फुल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का Audit नहीं करेगा वो प्रैक्टिशनर, जस्ट जो इंगेजमेंट लेटर एक होता है। इंगेजमेंट लेटर क्या होता है कि जब कोई Audit या फिर कोई क्लाइंट के साथ एक कोई नया सर्विसेज देता है चार्टर्ड अकाउंटेंट, then वो इंगेजमेंट ऑफ लेटर में वो रिटर्न रहता है, वो कंपनी जो ऑर्गेनाइजेशन जो होती है वो साइन करके सब कुछ रिटर्न में दिया जाता है कि काम क्या करना है, क्या दोनों में कॉन्ट्रैक्ट टाइप का स्टार्ट Audit करने से या फिर कोई भी इंगेजमेंट स्टार्ट करने से पहले होता है। तो रिलेटेड सर्विसेज में अगर अग्रीड अपॉन जो इंगेजमेंट लेटर में लिखा हुआ है कि जो प्रैक्टिशनर है, सीए है, वो जस्ट हेल्प करेगा एक दो एरिया में, जैसे पीपीएनई को का टेस्ट करने में हेल्प कर दिया, अकाउंटिंग किसी चीज़ का अकाउंटिंग में हेल्प कर दिया, तो वो सब चीज़ें इसमें कंपाइलेशन सर्विसेज आता है कि अगर मैनेजमेंट को हेल्प चाहिए इसका सीए का कंपाइलेशन इंगेजमेंट में, तो उसमें भी वो agreed upon procedure engagement letter वगैरह में लिखा हुआ रहता है, एंड then जितना उसमें लिखा हुआ रहता है उतना ही वो करते हैं, तो वो उसको अपन बोलते हैं रिलेटेड रिलेटेड सर्विसेज।
स्टैंडर्ड्स ऑन auditing का अपने समझ ही लेते हैं, इसमें कुछ नया जो audit अपने पढ़ते आ रहे हैं उसके लिए आ, कुछ डिफरेंट टॉपिक्स है। जैसे आ, अपने ऑब्जेक्टिव ऑफ audit के लिए पढ़े थे कि स्टैंडर्ड्स ऐसे है 200, फिर 300 है प्लानिंग के लिए। जी आगे आगे अभी ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा <laughs> याद मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है। 300 वही होता है, फिर एक 550 है। आ, तो ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो सीए इंस्टीट्यूट ने audit को स्मूथ बनाने के लिए, जो यूनिफॉर्मिटी होने के लिए कि सारे सी एज एक अगर किसी पर्टिकुलर एरियाज़ को टेस्ट कर रहे हैं, किसी में हेल्प चाहिए, गाइडेंस चाहिए, तो वो ऐसे को रेफ़र करके एंड then उसके अकॉर्डिंगली वो टेस्टिंग परफॉर्म कर सकते हैं। तो कोई एग्जाम्पल जैसे हम देख रहे थे कि 200 हमने देखा ही, तो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव वाला जो अपने पढ़ रहे थे ऑब्जेक्टिव ऑफ audit, उसमें अपन देखे थे कि 200 इसका होता है, फिर two three two thirty audit documentation का होता है, 500 audit evidence and so on. ये जस्ट एग्जाम्पल्स है, अपने पास और भी बहुत सारे हैं स्टैंडर्ड्स ऑन auditing. नेक्स्ट है अपना स्टैंडर्ड्स ऑन रिव्यू एंगेजमेंट, अपने इसमें कवर करे ही थे लास्ट क्लास में कि लिमिटेड एश्योरेंस होता है लोअर देन और जो audit रहता है, तो मैं इसकी मीनिंग में फिर से नहीं जाऊंगी। एग्जाम्पल्स अगेन होता है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फोर हंड्रेड वाला सीरीज जो है वो, uh, वो रेलेवेंट होता है रिव्यू एंगेजमेंट के लिए। कमिंग टू अश्योरेंस एंगेजमेंट अपने कवर किए थे कि ब्रॉडर टर्म होता है, इसमें बोथ हिस्टोरिकल और जो प्रस्पेक्टिव फाइनेंशियल स्टेटमेंट होते हैं दोनों का टेस्टिंग होता है। तो ये अश्योरेंस हो गया। तो अश्योरेंस एंगेजमेंट के लिए स्पेसिफिकली थर्टी फोर हंड्रेड का सीरीज़ है। And then coming to related services जो अपने एग्रीड अपॉन प्रोसीजर्स का बात किए थे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है कि जैसे अपने डिस्कस किए कि specific areas, account receivable, purchase, ये सब का अगर कुछ लिखा हुआ है, जो ही लिखा हुआ है उसमें uh, uh, जो बोलेंगे लेटर में, उसी के बेसिस पे परफॉर्म करते हैं। तो और एक एग्जांपल अपने देखे थे कंपाइलेशन एंगेजमेंट, जिसमें मैनेजमेंट को हेल्प चाहिए होता है कि आ, करने के लिए, तो ये इस केस में इसको ये एक ये इंश्योरेंस इंगेजमेंट नहीं है, कोई ओपिनियन इसमें नहीं देता है auditor, और प्रैक्टिशनर और सीए जो, जो है वो कोई ओपिनियन नहीं देता है। तो ये जस्ट हेल्प हुआ मैनेजमेंट का, कोई स्पेसिफिक एरिया जस्ट देख लिया। <clears throat> तो अगेन इसका एग्जाम्पल जो होगा आ, ये इससे इसका फोर्टी फोर हंड्रेड से सीरीज से स्टार्ट होता है। ये बहुत ज़्यादा आगे पढ़ेंगे अपने इसके बारे में, बट अभी जस्ट जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग कि होता क्या है। फिर एक है standards on quality control. Quality control होता है इसमें कि जो अपने audit परफॉर्म कर रहे हैं तो अपने प्रोफेशनल्स जो हैं और जो आर्टिकल्स हैं, अदर टीम मेंबर्स है, audit टीम मेंबर्स, वो सब आ, क्वालिटी audit परफॉर्म कर रहे हैं कि नहीं, उसके बेसिस पे आ, ये रिपोर्ट दिया जा रहा है कि नहीं, लीगल रिक्वायरमेंट को कवर कर रहे हैं कि कर रहे हैं कि नहीं, ये सब चीज़ों के लिए क्वालिटी कंट्रोल है। <clears throat> तो फिर एक नया टॉपिक है कि स्टैंडर्ड्स क्यों रिक्वायर रिक्वायर्ड क्या ज़रूरत है इसकी, क्या रिक्वायरमेंट है स्टैंडर्ड्स की। जैसे अपने डिस्कस किए थे कि यूनिफॉर्मिटी रहती है अपने स्टैंडर्ड्स जो होते हैं quality of financial reporting definitely enhance होता है कि uh, कुछ रिटर्न चीज़ें हैं अपने को देखने की इधर जाने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे लिखा हुआ है वो अकॉर्डिंगली अपने उसको रेफ़र करेंगे, उसके अकॉर्डिंगली टेस्टिंग परफॉर्म होगी तो वो डेफिनेटली क्वालिटी उससे इम्प्रूव होगी। यूनिफॉर्मिटी एक चीज़ पे अगर कहीं रिटर्न नहीं रहते तो वो कंफ्यूजन होता है, हर सीए कोई कुछ अलग बोलता है, कोई कुछ अलग बोलता है, यूनिफॉर्मिटी नहीं रहती और उससे फिर आ, सही से audit नहीं कर पाते, तो यूनिफॉर्मिटी रहती है। एंड then जो ये स्टैंडर्ड्स होते हैं वो जो प्रोफेशनल हम लोग आप लोग हैं सीए हैं जो टेस्टिंग परफॉर्म करता है, audit परफॉर्म करता है, एश्योरेंस सर्विसेज देता है, उसके लिए भी रहता है कि चलो ये रिटर्न है, we can refer those standards and accordingly we can perform testing procedures. Last point is like कि इंश्योर करता है कि audit quality भी बढ़े। तो डेफिनेटली अगर हम रिटर्न चीज़ जो है सब कुछ आपने अगर अपने मन से कुछ टेस्टिंग परफॉर्म करने जाते हैं तो हो सकता है कोई पॉइंट मिस हो जाए, बट अगर रिटर्न है वो स्टैंडर्ड में डेफिनेटली अपने उसको रेफर करेंगे तो अपना audit quality जो होगा वो इन्हांस होगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि ड्यूटीज़ क्या है, engagement quality control standards का स्टैंडर्ड्स फॉलो करने हैं हम सबको, सो that अपनी क्वालिटी जो जो ऊपर चीज़ बढ़ेगी, क्वालिटी audit का क्वालिटी बढ़ेगा, यूनिफॉर्मिटी आएगी एंड then अपनी audit अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। जो ओपिनियन होगा अपना वो सही ओपिनियन होगा based on based on audit performed by us. यही सब कुछ कुछ points, nothing I would say nothing major from exam point of view, but knowledge होने के लिए इम्पॉर्टेंट है कि अपने को पता ही होना चाहिए कौन सी सीरीज़ में क्या आता है, एंड आगे जाके अपने जब स्टैंडर्ड्स ऑन auditing पढ़ेंगे then इसको डिटेल में अपने कवर करेंगे। चलो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Have good day, bye bye.